मेरा देश मेरी मा सत्रू से देश की रक्षा करना देश वासनों का परमपुनित कर्तव होता है लडाई में पीठ दिखा कर भागना नहीं चाहिए सीना तान कर आगे बढ़ना चाहिए तभी तो वीर्म विजय माला पहनते हैं इस घटना से बच्चों में साहस और वीर्ता का भाव जगता है वे अपने कर्तव के परती सहज होते हैं प्रोटेक्टिंग दे कंट्री फ्रम दे एनिमी इस दे मोस्ट स्केर्ड दूटी अफ दे कंट्री में वन शुल मूव फोवर विथ हैस्चस, हेल्ड हाई इस वाई, दे ब्रेव वेर्दा विजे माला इस इंसिदेंट अवेक्ता, फिलिक अफ करेज और ब्रेवरी इन चिर्रन दे बिकम अवेर ओफ देर दूटी सन उनिस्व पैसेट की साम हर तरफ सांती का वातवरन था किसी तरह की कोई आसंका नहीं थी तभी दूस्मनों ने भारत पर आकर्मन कर दिया वन इवनिंग इन दे यर 1965 देर वस एन अट्मोस्पिर ओफ पीस एवरिवेर देर वस नो फियर ओफ एनी काइंट अचानक हुवी इस हमले ने भारतिया सेन को चौका दिया छुटिया बिताने अपने घर गए सैनिको को तुरत वापस आने का आदेश भेजे गएं छुटिया बिता रहे भारतिया सेन के ही एक मेजर को जब सूचन मिली तो जाने की तैयारी कर उन्होंने मा के पैर चूकर परनाम किया मा का ममता जाग उठा आँखों में आशू भर गए और उन्होंने बेटे को सीने से लगा लिया विन ए मेजर ओफ इंडिया आर्मी, हुवस उन लीव, गट इन्फरमिशन, ही तस्ट उन्होंने मदर और बोट दाउन, दा मदर्स अफेक्शन वस अवेग Tears filled her eyes and she hugged her son मेजर का गलब भी रूद गया, पर तुरत ही मातर भूमी का समरन हो आया युद भूमी को जाते हुए पुत्र के सीर पर हाथ रख कर आसिरवाद देते हुए मा ने कहा, बेटे इस समय राष्ट रक्षा ही पर तीक भारतिया का सबसे बड़ा करतव है अच्छ परूमी का सबसे चुब बड़ा जाते हैं बड़ा रूमी का समर्ट रख करते हैं इस मतर दूमी का समर्ट रख करते हैं जाओ और दुरूंडता से अपने कर्तव का पालन करो याद रहे भारतिया परमपर सीने पर गोली खानी की है पीट पर नहीं गो एन फुल्फुली और डुटी फामली रिमेंबर इंडियन ट्रेडिशनल इस तो टेक दे बुलेट ओन दे चेस नोट ओन दा बैक युद भीशन रूप से फैलता जा रहा था इचोगिल नहर का मोर्चा भारतिया सेना के लिए चिनोती का दिवार बना खड़ा था प्रस्ण उठा इस अबेद दिवार को तोडने की जिम्मेदारी कोन निभाएगा अबार इचोगिल नहर फोट फोट जूड अज आज वाल फट चालेंच For the Indian Army The questions are Who will take the responsibility of breaking this challenging wall? कारे असान नहीं था सीधे मोत के साथ जूजना था पर वीर कभी मोत के भाय से रुखे हैं? तुरंथ एक वीर ने इसका दाइतव स्विकार कर लिया ये गाउं से आई हुए वही मेजर थे The task was not easy One had to fight directly with death But has the attack ever stopped due to the fear of death? Immediately a brave man accepted this responsibility He was the same मेजर who had come from the village मोत की परवा किये बिना मेजर ने मोर्चा संभाल लिया वे धीरे धीरे आगे बढ़ने लगे दिल दहलाने वाली गोलियों का सोर कानों के परदों को फालने की कोसिस कर रहा था Slowly they started moving forward The मेजर took charge of the front without caring about the death The heart-rending noise of bullet rich has ears मेजर पर देश भक्ती का जोस पूरी तरह चाया हुआ था मोके का इंतिजार किया जाई इतना समय भी नहीं था इसलिए वे धड़ा-धड़ गोली बारी करते हुए दुस्मन के टैंकों को धोवस्त करते आगे बढ़ रहे थे The मेजर was completely overcome with zeal patriotism There was not enough time to wait for the opportunity So, he was moving forward with family continuously destroying the enemy tanks तभी दुस्मन की कई गोलिया एक साथ संसनाती हुई आई और मेजर की हाथ हुआ पेट में घुस गई मगर भारतिय परमपरा सीने पर गोली खानी की है पीट पर नहीं मा के ये सब प्रेरना दे रहे थे वे चोट की परवा किये बगार आगे बढ़ते रहे और गोलिया आ आ कर उनके सीने में घुस्ती आई आई फ्रेवा प्रेवा सेवे बड़ते हादी और कार भारतिय आई बड़ते हादी आ Ainता आई खिट एंच की है। Note on the back These words of his mother were inspiring him He kept moving forward without caring about the injury And bullet kept coming and entering his chest Stiti को समचते हुए उनको पीछे हटने का आदेश चारी किया गया पर मेजर के कदम रुके नहीं दुस्मन के सारे टैंको को धोवस्त कर विजे सिरी को गले लगा कर ही उनुहोने दम लिया Understanding the situation, he was ordered to back But the मेजर दिद नोट स्टोप He took a sign of relief only after destroying all the enemy tanks तुरत ही अमरित सर के साइनिक आस्पताल में उन्हें लाया गया पर तब तक पूरा सीना गोलियों से छलनी हो चुका था Immediately he was brought to the military hospital in अमरित सर But by then his chest entire was riddle with bullets रूदे गले से अधिकारियों ने पूछा आपके कोई अंतिम इच्छा है? गोलियों सीने में कसक रही थी पर मेजर ने चेहरे पर मुस्कान लाते हुए कहा हाँ है मेरी मा तक संदेश पहुचा देना तुम्हारे बेटे ने गोलियों सीने पर ही खाई है पीट पर नहीं अच्छा च्छा आफित अच्छा था rules है पीजो है ति च्म्हारे यह एँर थी यहां ही है वँ त। ब brick फरहे है था में पर दूटे परहे है परह् bleibt अच्छा है तुम्हारेज उटेशे हैं आपके कहाए में अच्छा है पर्या ने चापके कहाई है जानते हो ये बहादूर कौन थे ये भारतिय सेना का अपसर मेजर आसरमत्यागी थे जिन्होंने मा के वचनों का पालन करते हुए अपनी मात्र भूमी की रच्छा के लिए परानों की बाजी लगा दी Do you know who this brave man was? He was Major Asaramत्यागी, an officer of the Indian Army who followed his mother world and risked his life to protect his motherland Deepak बुज गया पर उसकी अमर जयोती युगो तक देश भक्तों को राह दिखाती रहेगी The lamp has been off but its internal light will continue to guide the patriots for age एक वायके में उत्तर लिखिये Write answer in one sentence भारत पर दुस्मनों ने कब आकर मान किया? When did the enemies attack India? Answer भारत पर दुस्मनों ने उनिस्षो पैसेट में आकर मान किया? The enemies attacked India in the year 1965 Major को तुरंद किसका सम्मरन हो आया? What did the major immediately remember? Answer Major को तुरंद मात्र भूमी का सम्मरन हो आया? The major immediately remember his motherland भारतिय सेन के लिए किस नहर का छेत्र चुनोती की दिवार बना खडा था? The area of which canal stood as a wall of challenge for the Indian army Answer भारतिय सेन के लिए इच्छो गिल नहर का छेत्र चुनोती का दिवार बना खडा था? The area of इच्छो गिल केनल stood as a wall of challenge for the Indian army इच्छो गिल नहर को तोड़ने के लिए कौन तयार थे? Who was ready to break the इच्छो गिल केनल? Answer इच्छो गिल नहर तोड़ने के लिए Major Asaram Tiyagi तयार थे Major Asaram Tiyagi of the Indian army was ready to break the इच्छो गिल केनल Major ने किसकी परवा नहीं करते हुए मोर्चा संभाला Without caring about what? Did the Major take charge of the front? Answer Major ने मोट की परवा नहीं करते हुए मोर्चा संभाला The Major took charge of the front without caring about death Major ने अधिकारियों से क्या कहा? What did the Major say to the officers? Answer Major ने अधिकारियों से कहा मेरी मातक संदेश पहुचा देना की तुम्हारे बेटे ने गोलियां सीने पर खाई है पीट पर नहीं The Major told the officer Send a message to my mother That your son has taken the bullets on the chest Not on the back The Major told the officer Send a message to my mother That your son has taken the bullets on the chest Not on the back Major आशरम त्यागी ने माद्र भूमी की रक्छा में किसकी बाजी लगा दी? What did the Major आशरम त्यागी रिख्च तो Protect his motherland? Answer Major आशरम त्यागी ने माद्र भूमी की रक्छा में प्रानों की बाजी लगा दी The Major आशरम त्यागी Risk his life to protect the motherland Major आशरम त्यागी ने किसे दिये हुए वच्चनों का पालन किया To whom did Major आशरम त्यागी Keep his promise? Answer Major आशरम त्यागी ने Maa के दिये हुए वच्चनों का पालन किया Major आशरम त्यागी Keep his mother's promise 2-3 वाकियों में उत्तर लिखिये Write answer in 2 or 3 sentence सैनिकों को तुरंत वापस आने का आदेश अचानक क्यूं दिया गया? Why were the soldiers suddenly ordered to return immediately? Answer अचानक हुए इस हमिले ने भारतिया सेना को चुका दिया चुटिया बिता ने अपने घर गए सैनिकों को तुरंत वापस आने का आदेश धेजे गई The enemies attacked India This sudden attack shocked the Indian army The soldiers who had gone home to spend their holidays were immediately ordered to return युद भूमी जाने से पहले Major ने जब मा को परनाम किया तब दोनों की स्तिती कैसी थी The enemies bowed to his mother before going to battlefield What was the condition of both of them? Answer उन्होंने मा के पैर चुकर परनाम किया मा का ममता जाग उठा आंखों में आशु भर गई और उन्होंने बेटे को सीने से लगा लिया Major का गलब ही रूद गया पर तुरत ही मातर भूमी का सम्मरन हुआया Before going to the battlefield the major touched his mother feet and bowed to her the mother's affection awaited Tears filled her eyes and she hugged her son The major throat also chocked But he immediately remembered his motherland यूद भूमी को जाती हुए पुत्र के सीर पर हाथ रखकर मानी क्या आशिरवात दिया What blessing did the mother give by her hand on the head of her son Going to the battlefield Answer यूद भूमी को जाती हुए पुत्र के सीर पर हाथ रखकर आशिवात देती हुए मानी कहा बेटे इस दमे राष्ट रक्षा ही परतियक भारतिय सेना का सबसे बड़ा करतव है जाओ और दूर्णता से अपने करतव का पालन करू याद रहे भारतिय परंपरा सीने पर गोली खाने की है पीट पर नहीं Putting her hand on the head of her son Going to the battlefield The mother said Son, protecting the nation is the duty of Every Indian Go and perform your duty Remember, Indian tradition is To take the bullet on the chest Not on the back Amritsar के आस्पताल में Major के अंतिम सब क्या थे? What were the last words of the major in the hospital of Amritsar? Answer Major ने अधिकारियों से कहा मेरे मा तक संदेश पहुचा देना तुम्हारे बेटे ने गोली या सीने पर ही खाई है पीट पर नहीं The badly injured major was bought to the military hospital in Amritsar There was no hope of his survival When the officer asked us about the last visa He replied that Send a message to my mother Your son has taken bullet on the chest Not on the back Major आसरम त्यागी की युद कुसलता के बारे में आप क्या जानते हैं अपने सब्दों में लिखिए What do you know about the war skill of major आसरम त्यागी? Write in your own word Answer Protecting the country from the enemy Is the most scared duty of countrymen One should not run away Soving the back in the battle One should move forward with just held high The most severe आसरम में आसरम में लिखिए One should be a झाल के बारे में लिए The most severe आसरम आसराब परादी के लिए One should be a human, therefore It is. One should be a human, but not only countrymen The most severe आसरम में लिए One should be a human in the world प्राइब करो प्राइब कर सकते हैं